हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक्सरसाइज 1.2 का क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व करने वाले हैं। लास्ट वीडियो तक हम क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारे सामने है, अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा निम्नलिखित पूर्णांकों के एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात कीजिए। लास्ट जब वीडियो हमने बात की तो वहाँ पर भी हमने ये देखा कि जो न्यूनतम घातें होती हैं उसके द्वारा हम एचसीएफ ज्ञात करते हैं और अधिकतम घातों के द्वारा हम एलसीएम ज्ञात करते हैं। सेम उसी तरीके से हम इस क्वेश्चन में भी सॉल्व करने वाले हैं और हमारे पास यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्ड का जो फर्स्ट पार्ट है उसमें हमें तीन नंबर दिए गए हैं, एक है बारह, एक है पंद्रह और एक है इक्कीस। तीनों के हमें सबसे पहले अभाज्य गुणनखंड करने हैं क्योंकि हमसे बोला गया कौन सी विधि से, अभाज्य गुणनखंड विधि से। तो देखिए यहाँ पर हम बात करें तो जो बारह है वो दो से विभाजित होता है और छः बार विभाजित होता है, सभी को पता है। फिर छः दो से तीन बार विभाजित होता है और तीन तो अभाज्य संख्या इसलिए सिर्फ तीन से ही विभाजित होती है। हम ऐसा ही पंद्रह के लिए दे सकते हैं, पंद्रह तीन से विभाजित होता है पाँच बार और पाँच तो सिर्फ और सिर्फ पाँच से विभाजित होता है एक बार। ऐसे इक्कीस के लिए देखें, इक्कीस तीन से विभाजित होता है सात बार और सात अभाज्य संख्या इसलिए सात से विभाजित होती है एक बार। तो हम बारह के अभाज्य गुणनखंड को गुणनफल के रूप में व्यक्त कर लेते हैं। ये होगा दो की घात दो गुणा तीन की घात एक, जिसको हम लिखे चाहे ना लिखें कोई खास फर्क पड़ता नहीं है। फिर हम देखें पंद्रह, पंद्रह का मतलब होगा तीन की घात एक और पाँच की घात भी एक। और इसी तरीके से हम इक्कीस की बात करें तो इक्कीस का मतलब है तीन की घात एक और सात की घात एक। यहाँ तक आपके समझ में आया होगा। चलिए अब हम आगे बात करें तो अगर हमें एचसीएफ निकालना है तो हमें न्यूनतम घातें लेनी पड़ेंगी। दो की घात यहाँ पर दो है लेकिन बाकी की सभी संख्याओं में दो गायब है, मतलब दो की घात जीरो है, इसका मतलब दो यहाँ पर हमारे काम का नहीं है एचसीएफ के लिए। एचसीएफ के लिए अब तीन देखें तो तीन की घात यहाँ भी एक, यहाँ भी एक और यहाँ भी एक, तो मतलब तीन की घात एक आने वाला है। इसके अलावा बाकी कोई संख्या अगर बच रही है तो देखें पाँच, तो पाँच की घात यहाँ एक है लेकिन यहाँ जीरो और यहाँ जीरो, तो पाँच भी काम में नहीं आएगा। और सात के लिए भी सेम इसी तरीके से कि सात की घात यहाँ भी एक है लेकिन बाकी सब जगह जीरो है, इसका मतलब सात भी हमारे काम का नहीं है। तो एच सी एफ आ गया हमारा तीन। अब हम बात करें एल सी एम की।
एलसीएम एवं अधिकतम घातों की बात करेंगे। दो की घात दो यहाँ पर है, बाकी कहीं नहीं है, इसका मतलब दो की अधिकतम घात कितनी होगी? दो। तीन यहाँ पर है, यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, तीनों ही जगह घात एक है, इसका मतलब तीन की अधिकतम घात एक। पाँच सिर्फ यहाँ है, इसके अलावा कहीं नहीं है, और यहाँ पर पाँच की घात एक है, मतलब पाँच की घात अभी भी कितनी आएगी? एक। और सात सिर्फ यहाँ पर है और कहीं भी नहीं है, तो सात की घात भी सिर्फ और सिर्फ कितनी है? एक। अब हम फाइनल आंसर पर पहुँचते हैं। सात को पाँच से गुणा करते हैं पैंतीस, पैंतीस को तीन से गुणा करते हैं एक सौ पाँच, और एक सौ पाँच को अगर हम चार से गुणा कर लें तो एक सौ पाँच को चार से गुणा करेंगे, आ जाएगा आंसर चार सौ बीस। क्लियर है? तो यहाँ पर हमें एच सी एफ मिल गया थ्री और एल सी एम मिल गया फोर ट्वेंटी, मतलब चार सौ बीस। तो आपको क्वेश्चन नंबर फर्स्ट बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर थर्ड का सेकंड पार्ट सॉल्व करेंगे।